Hello students, in today's class we are going to learn 7th standard geography lesson number 4, that is air pressure. So students, previous video मैंने आपको बताया था एयर प्रेशर क्या है, क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि एयर प्रेशर को इन्फ्लुएंस करते हैं, तो वो फैक्टर्स के बारे में भी हमने बात किया था। और यहाँ पे हमने एक एक्टिविटी देखी थी जो फ्लाइंग लैंटर्न होता है उसका किस तरीके से जब हम उसे उसमें कैंडल जलाते हैं तो उस जो हीट की वजह से जो हवा होता है वो ऊपर उठने लगता है और उसकी वजह से वो जो लैंटर्न है बलून जैसा जो है वो भी ऊपर उठने लगता है, ठीक है। और हमने यहाँ पे देखा था ये दोनों डायग्राम और थोड़ा सा देखा था, आज हम पूरा डिटेल में समझेंगे इसे। ओके, सो चलो ये स्टार्ट करते हैं ये वाला। और आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करिए। चलिए, pressure belts on the earth surface. So ये जो प्रेशर बेल्ट्स हैं अर्थ के सरफेस पे वो हम देखते हैं यहाँ पे। आप देखिए ये, ये जितने आपको दिख रहे हैं सेवन है, ठीक है, याद रखना सेवन है, 1 2 3 4 5 6 7। तो आप इसमें देख रहे हो जो ये आपको दिख रहा है यहाँ पे ये कलर में, ठीक है, ये है लो प्रेशर बेल्ट, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे तीन है लो प्रेशर बेल्ट और चार है हाई प्रेशर बेल्ट। देखिए 1 2 3 4, अब हाई है तो वो ज़्यादा ही रहेगा इसलिए 4, ठीक है, आप इस तरीके से याद कर सकते हो। और जो लो है वो तो कम है, इसके लिए कम ही है, तीन ही है, ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो। तो ये जो पहला वाला है जो ज़ीरो डिग्री पे है, तो ज़ीरो डिग्री पे ये ज़ीरो डिग्री की लाइन यहाँ पे है, ठीक है, और ज़ीरो डिग्री की लाइन के ऊपर पाँच डिग्री मतलब नॉर्थ और नीचे मतलब कि साउथ पाँच डिग्री पे क्या है, ये पूरा है low belt, low pressure belt. यहाँ पे लिखा हुआ है Equatorial low pressure belt. तो ज़ीरो डिग्री से पाँच डिग्री ऊपर पाँच डिग्री नीचे क्या है, ये पूरा का पूरा एक बेल्ट है जो कि Equatorial low pressure belt है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो ये क्या है, ये हाई प्रेशर बेल्ट है। आप यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है high pressure belt, high pressure belt, mid latitudinal high pressure, बीच वाला है इसके लिए mid latitudinal high pressure belt. अब यहाँ पे आप देखिए तो ये Sub-polar low pressure belt है। यहाँ पे फिर से तो आप देखिए बहुत ही इजी तरीका है इसे याद करने का। पहले यहाँ पे आप देखोगे लो है, आप इक्वेटर से याद रखिए, इक्वेटर है यहाँ पे, इसके ऊपर एक हाई, फिर लो, फिर हाई, जस्ट उसके नीचे वैसा ही है, यहाँ पे लो, फिर हाई, फिर लो, फिर हाई, इस तरीके से ये प्रेशर बेल्ट है। सात हैं, सात बेल्ट हैं, वो याद रखना है आपको। और यहाँ पे आप देखोगे तो 25 डिग्री से लेके 30 डिग्री तक ये पूरा 10-10 का ही यहाँ पे है, 10-10 10-10 पैरेलल की दूरी पे ये है। यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें देखी थी। 10 डिग्री पैरेलल पे ये जो, अ, बेल्ट है, प्रेशर बेल्ट, ये इस तरीके से हैं, जो प्रेशर बेल्ट है 10-10 डिग्री के पैरेलल पे हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है which pressure belt is mainly found in the tropics.
मतलब ट्रॉपिक्स पे अगर बात करें ट्रॉपिक पे तो कौन से प्रेशर बेल्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे? तो आप देखो यहाँ पे ट्रॉपिक, जैसे यहाँ पे Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn, तो यहाँ पे कौन से हैं? यहाँ पे आप देखो तो ये हाई प्रेशर बेल्ट है, हाई प्रेशर बेल्ट है ना। और यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन क्या दिया गया है, with which pressure belt are the polar winds associated, in which temperate zone are they observe. तो ये जैसे जैसे हम पढ़ते जाएंगे ना वैसे वैसे सारी चीज़ें आपको समझ में आती जाएंगी कि ये सब, ये सारे क्वेश्चन क्या हैं, ठीक है। तो पहले हम ये सारा पढ़ लेते हैं। चलिए यहाँ पे pressure belt on the earth surface, वही जो मैंने आपको बताया जो सेवन प्रेशर बेल्ट हैं उसके बारे में। The heat received from the sun is uneven in different region, ये हमने पहले भी पढ़ा कि जो सन की रेज हैं वो डिफरेंट रीजन पे डिफरेंट तरीके से पड़ती हैं, हर जगह पे सेम नहीं पड़ती। Hence the distribution of the temperature, temperature is uneven from the equator to the poles. इसीलिए जो इक्वेटर की लाइन है वो इक्वेटर की लाइन से लेके पोल्स तक हर जगह पे क्या है, एक जैसी नहीं है, एक जैसी नहीं है, अनइवन है, मतलब एक जैसी नहीं है। As a result the temperature zones are created, इसीलिए टेम्परेचर जोन यहाँ पे क्रिएट हुआ, ठीक है। मतलब इक्वेटर पे क्या हुआ, टेम्परेचर ज़्यादा है, उसके ऊपर थोड़ा कम है, उसके ऊपर और भी कम, उसके ऊपर और भी कम, और पोलर रीजन पे बिल्कुल भी नहीं है, माइनस डिग्री में वहाँ पे चलता है। We have studied this in the previous class, previous class में भी आपने ये सारी चीज़ें पढ़ ली हैं। Equatorial low pressure belt, equatorial बात किसकी हो रही है, जो बीच वाला है जो मैंने आपको दिखाया, इक्वेटर लाइन के पाँच डिग्री ऊपर पाँच डिग्री नीचे, मतलब पाँच डिग्री नॉर्थ पाँच डिग्री साउथ पे जो वो बेल्ट बना Equatorial low pressure belt, उसकी बात कर रहे हैं। The sun rays can be perpendicular between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. तो देखिए जो सन रेज होती हैं वो क्या करती हैं, ये सन रेज है तो सन की जो किरणें हैं, सूर्य की किरणें हैं, वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे मतलब कि ये थोड़ी सी परपेंडिकुलर पड़ती हैं। लेकिन अगर हम बात करें इक्वेटर की तो देखिए इक्वेटर पे सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा मतलब बारह महीने बारह घंटे तक दिन रहता है, तो सबसे ज़्यादा समय तक ज़ीरो डिग्री पर ही सनरेज पड़ती हैं, ठीक है। लेकिन जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, इस पे भी एकदम स्ट्रेट किरणें पड़ती हैं, इसके लिए वो क्या है, टेम्परेट जोन में आता है, मतलब गर्मी वहाँ पे ज़्यादा है। Hence air this region gets heated. अब जहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, जहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी है, वहाँ पे क्या होता है, वो धरती भी गर्म होगी और वहाँ का जो गैस है, जो हवा है, ठीक है, वो भी क्या होगा, हीटेड होगा, गर्म होगा। इसकी वजह से जब कोई चीज़ गर्म होती है तो आपको पता है कि वो फैलता है। जैसे कि आपको ही बहुत गर्मी लगती है तो आप कैसे एकदम फैल के रहते हैं, बहुत अगर ज़्यादा ज़्यादा लोगों में बैठना पसंद नहीं करते, दूर दूर रहना पसंद करते हैं कि दूर बैठो बहुत गर्मी लग रही है। ठंडी लगती है तो आप क्या करते हो, सब जगह एक सिकुड़ सिकुड़ के बैठते हैं हम ना। तो इस तरीके से जब हीट ज़्यादा बढ़ी तो एक्सपैंड हुआ, वो फैला, फैला ना, तो इससे क्या हुआ, वो लाइट हो गया, क्योंकि जब वो इतनी जगह, इतनी ही जगह पे था तो वो भारी था, अब इतनी दूर में चला गया ये काफ़ी दूर में, तो ये क्या हो गया, लाइट हो गया। गैस क्या होता है, लाइट हो जाता है हीट होने पे, ठीक है। और किधर उड़ता है ये, किधर चलता है ये, फिर स्काई की तरफ, ऐसे समझिए, मैंने पहले भी समझाया था। मान लीजिए सन की रेज यहाँ पे आ रही हैं पूरा इस पे, ये पार्ट पूरा, ठीक है, ये पूरा पार्ट ये इस पे आ रही हैं, तो होता क्या है, ये यहाँ की जो हवाएं हैं एकदम कैसे होंगी, गर्म हो जाएंगी, और हवाएं गर्म होके कहाँ जाएंगी, जहाँ पे ठंडा इनको मिलेगा, इस तरह से मूव करेंगी। अब यहाँ पे मान लीजिए कैसा है, ठंडा है यहाँ पे, तो क्या करेंगे, यहाँ पे आके बैठेंगी सारी हवाएं, यहाँ पे आके बैठेंगी, यहाँ पे आके बैठेंगी, यहाँ पे आके बैठेंगी। अब हवा यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया, हाई प्रेशर बन गया, हाई प्रेशर बन गया ना, यहाँ पे हमने देखा यहाँ पे हाई प्रेशर बन गया, ठीक है। तो अब इस तरीके से जब हाई प्रेशर बन गया तो होता क्या है कि ये हवाएं फिर से कहीं ना कहीं जाएंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गई, अब यहाँ पे पूरा खाली हो गया, तो ये फिर क्या करेंगी, फिर यहाँ पे आएंगी या फिर इधर जाएंगी। तो इस तरीके से जो कार्यक्रम अपना इनका अर्थ का ये है ना, वो चलता रहता है, ठीक है। और क्योंकि हमारी अर्थ भी मूव होती रहती है ना इस तरीके से, इस तरीके से कुछ west to east, west to east, इस तरीके से चलती रहती है, तभी तो हमें जो सन है वो हमें हमेशा ईस्ट से दिखाई देता कि जो ईस्ट से मतलब सन है ईस्ट से निकलता है। क्यों? क्योंकि अर्थ ऐसे मूव हो रही है ना, तो जो जो आ, मतलब जो प्लेस आएगा यहाँ पे सन के सामने वो वहाँ पे हमें दिखेगा। इसके लिए हमें क्या दिखता है कि सन ईस्ट से निकल रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Okay. As this process operates continuously, a low pressure belt get formed in the central part in this region between the parallels 5 degree north and 5 degree south. तो हमने देखा किस तरह से कंटिन्यूस प्रोसेस जो है वो चलता रहता है, इसीलिए यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट फॉर्म होता है सेंट्रल पार्ट में, एकदम अर्थ के सेंट्रल पार्ट में 5 डिग्री ऊपर 5 डिग्री नीचे, 5 डिग्री नॉर्थ 5 डिग्री साउथ में ये लो प्रेशर बेल्ट बन जाता है। अब बात करते हैं, हमने बात कर लिया ये बीच वाले का, यहाँ पे जो बीच वाला जो लो प्रेशर बेल्ट है इसकी बात की। अब हम बात करेंगे मिड लैटिट्यूडनल हाई प्रेशर, ये जो दोनों हैं मिड, ये देखिए ये दोनों जो हैं Tropic of Cancer Tropic of Capricorn वाला जो पार्ट है, ये दोनों, इसकी बात करेंगे हम। The heated air becomes lighter, जो हीटेड एयर है, जो इक्वेटोरियल प्लेस से जो हवा जो है हीट होके लाइट हो गई, starts ascending and after reaching higher altitudes, ये क्या करेंगे ऊंचे ऊंचे, क्योंकि हमें पता है ऊंचे प्लेस पे क्या होती है, वहाँ पे कम होती है हवा, तो इस तरीके से यहाँ से उठ के वो हवाएं सारी वहाँ पे जाएंगी, ठीक है, मतलब ऊपर जाएंगी हायर एल्टीट्यूड्स में, तो इस तरह से वो और ऊपर जाएंगी, फिर पोलार रीजन में जाएंगी, ठीक है, toward the north and south pole, हमने यहाँ पे देखा।
ये ऊपर होके कहाँ पे जाएंगी, ये हवाएं जो हैं ये हवाएं यहाँ पे जाके सब सबसे सबसाइड होंगी, ठीक है। और कहाँ पे सबसाइड होंगी, यहाँ पे भी होंगी इस तरीके से। और फिर क्या होगा, इसकी वजह से ये जो, अ, यहाँ पे ज़्यादा बढ़ गई, हाई प्रेशर हो गया, तो फिर यहाँ पे, अ, क्या होता है कि यहाँ पे भी जाती हैं, और फिर यहाँ पे मतलब कि हम देख रहे हैं यहाँ पे कि लो प्रेशर बन रहा है, तो लो प्रेशर बन रहा है और यहाँ पे हाई, हाई प्रेशर यहाँ पे क्यों बन रहा है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ठंडा मौसम होता है। तो जब ज़्यादा ठंडा है तो वहाँ पे कैसा होगा, हाई प्रेशर होगा ना। देखिए हाई प्रेशर लो प्रेशर जो है तो ये क्या होता है, जस्ट इनवर्स होता है, मतलब जस्ट अपोजिट होता है। अगर टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा हुआ तो जो प्रेशर है वो लो हो जाएगा, ठीक है। और अगर टेम्परेचर कम है, ऊपर हम देखते हैं पोलार रीजन पे, ऊपर या नीचे पोलार रीजन की अगर बात करें तो यहाँ पे टेम्परेचर तो बहुत ही कम रहता है, अर्थ की किरणें वहाँ पे बहुत कम पड़ती हैं, इसके लिए वहाँ पे जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ही कम होता है, इसके लिए वहाँ पे हमेशा क्या होता है, वहाँ पे ये जो होता है हाई प्रेशर रहता है हमेशा, ठीक है। मिड लैटिट्यूडनल की बात कर लेते हैं। Due to low temperature at the higher altitudes the air cools down and becomes heavier. तो अगर हम बात करें कि अगर लो टेम्परेचर है, तापमान कम है, ठीक है, वहाँ पे सूर्य की किरणें कम पड़ रही हैं, हायर एल्टीट्यूड की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होता है, एयर जो है वहाँ की कूल रहती हैं, ठंडी रहती हैं, और वो धीरे धीरे क्या होती हैं, हैवी हो जाती हैं। कोई भी चीज़ आप देखो जब वो ठंडी रहती है तो वो कैसे, वो एकदम हैवी हो जाती हैं। और हमने पढ़ा कि जब वो हीट मिलती है उनको तो वो क्या होती हैं, अगर हीट देते हैं उन्हें तो वो क्या होता है, वो लाइट हो जाती है ना। So this heavier air descends down in both the hemisphere in the region between 25 degree to 35 degree parallels. तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो हैवियर एयर होती हैं ये बैठती हैं, डिसेंड होती हैं, मतलब नीचे की ओर जाती हैं दोनों हेमिस्फीयर में, 25 डिग्री टू 35 डिग्री पैरेलल्स। यहाँ पे देखिए 25 डिग्री से लेके 35 डिग्री तक दोनों हेमिस्फीयर में, मतलब ये न, न, सदर्न हेमिस्फीयर में भी और यहाँ पे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी। तो यहाँ पे देखिए 25 से लेके 35 तक ये क्या होता है, इस तरीके से यहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट बनता है, ठीक है, क्योंकि सारी हवाएं यहाँ पे आके बैठ रही हैं, जो जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा हवाएं हैं। और ऊपर से ये क्या है, ये पोल्स के पास में है, यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे हीट नहीं मिल पा रही, तो ये क्या होता है, यहाँ पे जो हवाएं हैं वो भारी होती हैं, और क्योंकि यहाँ पे आ आके बैठ रही हैं ज़्यादा से ज़्यादा हवाएं, इसलिए ये पूरा यहाँ पे हाई प्रेशर बन रहा है, ठीक है, दोनों जगह पे। This leads to the formation of high pressure belts in these parallels of latitudes in both the hemisphere.
इसीलिए क्या होता है कि इसी से जो हाई प्रेशर बेल्ट है ये बनता है। दोनों हेमिस्फीयर में हमने देखा, नॉर्थ एंड साउथ में। दिस एयर इज़ ड्राई, और ये जो एयर होता है ना बहुत ड्राई होता है। ड्राई क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे एकदम हाई प्रेशर, ठंडा जगह है, ठंडी प्लेस है वहाँ पे। तो होता क्या है कि जब ठंडी प्लेस है तो उसमें उसमें ज़्यादा जो वाटर वेपर है वो नहीं ले पाता है, उसमें होती नहीं, तो बारिश नहीं होती। जब बारिश नहीं होती तो वहाँ पे ड्राई ही होगा, वहाँ की जो हवाएँ होती हैं वो ड्राई होती हैं। अगर हम बात करें मुंबई की, जैसे कि यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होता है, अगर जिस रीजन में हम रह रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे गर्मी, हीट बहुत ज़्यादा हो रही है, क्योंकि यहाँ पे सनरेज जो है वो सीधी पड़ रही है, गर्मी ज़्यादा है, तो यहाँ पे बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही है। जहाँ जहाँ पे आप बारिश देखोगे ज़्यादा होगी तो वहाँ पे आपको डेजर्ट कहीं पे नहीं मिलेगा। लेकिन जहाँ पे एयर ड्राई है, जहाँ पे जो एयर है, जो एयर प्रेशर ज़्यादा है, वहाँ की जो हवा होती है वो ड्राई होती है, इसीलिए वहाँ का जो रीजन है, क्षेत्र है, वहाँ पे ज़्यादा बारिश नहीं होती। बारिश नहीं होने की वजह से यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा डेजर्ट देखने को मिलता है ऐसे रीजन में। अब आप यहाँ पे देखो, जहाँ पे ये जहाँ पे ये दोनों प्लेस हैं, अगर आप ध्यान दो तो ये प्लेस आप देखना, तो ये प्लेस कौन सा आएगा, जहाँ पे आपको देखोगे कि जो बड़े बड़े सहारा रेगिस्तान वगैरह हैं वो इन प्लेस में आएंगे ना, ठीक है। जैसे जहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे डेजर्ट प्लेस ज़्यादा देखने को मिलेंगे अर्थ पे, ठीक है। अब हम बात करते हैं sub polar low pressure belt की। सब पोलार मतलब यहाँ पे ये जो अभी हमने बात की इसकी, इसकी और इसकी, अब हम बात करेंगे sub polar low pressure belt, यहाँ पे भी है और यहाँ पे देखिए sub polar low pressure belt यहाँ पे भी है, सेम है। अब हम दोनों की बात करते हैं, ठीक है, एक को मत देखिए, आप दोनों को देखिए। Due to earth curvature, earth क्या है, इस तरह से कर्वेचर मतलब कि इस तरह से कर्व बनाए हुए दोनों तरफ से, मतलब सर्कल है इस तरीके से, ठीक है, स्फीयर है। So the area between two parallels gets reduced as we move towards the poles. तो इस तरीके से जब इस तरह से कर्व होने की वजह से जब दो पैरेलल्स पे होती है तो क्या होती है, जब चलती है तो पोल्स रीजन पे क्या होती है, कम हो जाती है। कम पैरेलल कैसे होती है, पैरेलल का मतलब समझ रहे हैं ना, ये जो पैरेलल लाइन होती है तो पोल्स पे आते आते ये क्या हो जाती है, कम होती जाती है, कम होती जाती है, एकदम डॉट में आ जाती है। यहाँ पे आप देखते हो कम हो जाती है, ये तो आपने पढ़ा है सिक्स स्टैंडर्ड में भी, कम हो जाती है। ये जो पैरेलल लाइन है एकदम छोटू सा आ जाता है यहाँ पे, ठीक है, parallel line. So this result in lesser friction of the earth with the air surface. और होता क्या है, ये छोटी सी होती हैं, बिल्कुल छोटी सी, और हमारी अर्थ क्या होती है, मूव होती रहती है, ऊपर से ये अर्थ मूव होती रहती है। तो ये छोटा सा रीजन है इसका, पोलर रीजन, सब पोलर रीजन का ये बात करिए, ये वाला जो रीजन है, ठीक है, ये वाला तो बहुत कम होता है। यहाँ पे एयर का फ्रिक्शन बहुत कम होता है, एयर का फ्रिक्शन क्योंकि एरिया ही कम है ना, तो फ्रिक्शन भी क्या होता है, कम होता है, ठीक है। तो कम इसका जो फ्रिक्शन है, because of this reduced friction, And also because of the earth rotational motion, जो कि अर्थ रोटेट कर रहा है, ठीक है, इसकी वजह से ये जो हवा है ये बाहर की तरफ थ्रो हो जाता है, बाहर, बाहर की तरफ थ्रो हो जाता है, मतलब इस तरीके से अर्थ मूव कर रही है हमारी, और होता क्या है, ये जो बाहर, ये जो यहाँ का एयर है ये बाहर चला जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एरिया क्या है, ये बहुत कम एरिया है और अर्थ रोटेट कर रही है, इसलिए यहाँ का एयर का फ्रिक्शन बहुत कम होने की वजह से ये इस तरीके से हवा बाहर की तरफ चला जाता है। This, uh, this leads to development of a low pressure belt. इसकी वजह से ये क्या बनता है, लो प्रेशर बेल्ट बनता है। This condition is observed in the area between 55 degree to 65 degree parallel in both the hemisphere. दोनों, हेमिस्फीयर में, नदर्न एंड सदर्न दोनों में ही आपको ये क्या देखने को मिलेगा, 55 डिग्री से लेके 65 डिग्री तक आपको ये प्रेश-, ये जो बेल्ट है ये दिखेगा, ये वाला बेल्ट, ठीक है। कितना, तो 55 डिग्री से लेके 65 डिग्री तक इतना ही है, ये इतना ही है, ठीक है। जितना आपको ये बेल्ट दिख रहा है बस इतना ही है, ये वाला लाइन, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ से लेके यहाँ तक है, ओके। तो 55 डिग्री से लेके 65 डिग्री तक हमें क्या देखने को मिलता है, Sub-polar, low pressure belt. और क्यों बनता है, क्योंकि हमारी अर्थ जो है वो रोटेट कर रही है। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे ये जो पैरेलल लाइन है बहुत कम है, यहाँ पे हवा का जो फ्रिक्शन है वो रिमूव हो जाता है, कम हो जाता है, क्योंकि ये रोटेट भी कर रही है, इसके लिए जो हवा है बाहर की तरफ होता है, ओके। तो इसकी वजह से यहाँ पे क्या बनता है, लो प्रेशर बनता है, क्योंकि हवा बाहर की तरफ चली गई ना, ज़्यादा से ज़्यादा अगर यहीं पे हवा रह जाएगी तब तो हाई प्रेशर, लेकिन ये क्या हुआ, बाहर की तरफ थ्रो आउट हो जाती है, इसके लिए यहाँ पे क्या बनता है, लो प्रेशर बनता है। समझ में आया इतना? या फिर इधर भी जा सकती है ना, या फिर इधर भी जा सकती है, तो होता क्या है, यहाँ पे नहीं रह पाती हैं, यहाँ पे नहीं रह पाती हैं। अब आप सोचेंगे कि जब यहाँ पे नहीं रह पा रही हैं तो यहाँ पे हाई प्रेशर कैसे हो गया, जो पोलार रीजन है एकदम से, तो यहाँ पे क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पे जो है ये पूरा का पूरा आपको पता है यहाँ पे बर्फ है पूरा, यहाँ पे बिल-, सन की किरणें बहुत ही कम पड़ती हैं, इसकी वजह से यहाँ पे ये क्या है, हाई प्रेशर है। यहाँ पे जो भी हवाएं आएंगी एकदम हैवी हो जाएंगी, ठीक है। अब पढ़ लेते हैं ये पोलार वाला भी, ये वाला जो पार्ट है पोलार, अ, बेल्ट जो है वो उसका भी पढ़ लेते हैं। In both the polar region, दोनों साइड का, ऊपर का नीचे, ये जो ऊपर का भी है ये भी और नीचे का भी। The temperature is below zero degree Celsius throughout the year, सालों साल यहाँ पे 0 डिग्री सेल्सियस माइनस में चलता है। Hence here the air is cold, यहाँ का हवा जो है वो बहुत ही कोल्ड रहता है। As a result high pressure belts get formed, इसलिए यहाँ पे जब इतना सिकुड़न है वहाँ पे, मतलब कि अब जब बहुत ठंडी है तो आपको भी बहुत जब ठंडी लगती है तो आप बिल्कुल सिकुड़े से रहते हो, कैसे, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे जब सिकुड़ के रहते, यहाँ पे सारी जो, अ, हवाएं हैं वो इस तरीके से मतलब भारी हो जाती हैं, एक पे एक पे तह पे मतलब हो जाती हैं, ठीक है। और जब हीट जहाँ पे मिलता है तभी तो वो फैलेंगी, जब हीट ही नहीं है तो यहाँ पे वो इस तरीके से एकदम लेयर एकदम जो उनका होता है थिक होता है, इसलिए यहाँ पे बनता है एयर प्रेशर जो है वो हाई बनता है।
As a result high pressure belts get formed. These are called polar high pressure belts. They generally occupy the area between 80 degree, 80 degree and 90 degree. 10 10 parallels आप देखिए यहाँ पे भी 10 पैरेलल ही बन रहा है, ठीक है, 80 से 90 डिग्री पैरेलल्स पे ये बन रहा है इन बोथ द हेमिस्फीयर, दोनों साइड, दोनों side. The duration and the intensity of sun rays varies during particular period of the year in both the hemisphere. तो ड्यूरेशन मतलब कि यहाँ पे जैसे सन की, सन रेज की जो इंटेंसिटी है अगर बहुत ज़्यादा पड़ रही है, ठीक है, during particular period of the year in both the hemisphere, मतलब कि हम कह सकते हैं कि जो सन है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी जो सन की रेज है उतनी ही पड़ती हैं जहाँ पे जितना इधर पड़ती हैं, ठीक है, उतनी ही यहाँ पे भी पड़ेगी, क्योंकि डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम है, इसके लिए उतनी ही पड़ेंगी जितना कि यहाँ पे, ठीक है, इसके लिए दोनों जगह का जो आ, मतलब कि कह सकते हैं जो प्रेशर है वो उतना ही रहेगा। As a result the location of the temperature zone and the pressure belts dependent on the sun's heat also vary. इसीलिए जो दोनों हेमिस्फीयर की बात करें, अगर हम दोनों हेमिस्फीयर की बात करें तो वो सन के हीट पे भी डिपेंड करती है। This change is of the order of 5 degree to 7 degree towards north in Uttarayan and 5 degree to 7 degree south in Dakshinayan. और ये चेंज हम देखते हैं कि किस तरह से 5 डिग्री टू 7 डिग्री मतलब उत्तरायण उत्तर की तरफ और 5 to 5 degree to 7 degree south दक्षिणायन की तरफ जो होता है, इस तरीके से चेंज जो देखने को मिलता है, इसे को, इसी को क्या कहते हैं, oscillation of pressure belt. Oscillation of pressure belt किसे कहते हैं, जो चेंज होता है, मतलब five to five to seven degree जो उत्तरायण की तरफ नॉर्थ की तरफ, और वही जो चेंज होता है यहाँ पे यहाँ की तरफ, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं, ऑसिलेशन ऑफ प्रेशर बेल्ट। यहाँ पे एक चीज़ और दी गई है वो मैं आपको समझा देती हूँ, ईस्टर्लीज एंड वेस्टर्लीज। देखिए अब आपको ये तो पता चल गया कि ये हवाएं ही हैं जो कि यहाँ पे जा रही हैं तो हाई प्रेशर बना रही हैं, और यहाँ पे हैं जो यहाँ से चली जा रही हैं तो यहाँ पे लो प्रेशर बना रही हैं, बराबर। अब देखिए यहाँ पे जो हवाएं चल रही हैं, अर्थ हमारी इस तरीके से मूव हो रही है। अब मूव हो रही है तो ऊपर का, ऊपर की जो हवाएं हैं वो कैसे आती हैं, वो हवाएं इस तरीके से चलेंगी, ईस्टर्लीज। ये वाली जो हवाएं हैं ये ईस्टर्लीज मतलब ईस्ट टू, इस तरीके से मतलब ईस्ट टू वेस्ट चल रही हैं। अब यहाँ पे देखिए वेस्ट वाला, तो ये कैसे चल रही हैं, ये वेस्ट टू ईस्ट चल रही हैं। तो ये वेस्टर्लीज मतलब जो पश्चिम तरफ से जो हवाएं चल रही हैं उसे हम बोलते हैं वेस्टर्लीज। जो ईस्टर्लीज मतलब जो ईस्ट की साइड से जो हवाएं चल के इस तरीके से आ रही हैं इसे हम बोलते हैं ईस्टर्लीज। तो हवाएं कुछ इस तरीके से चलती हैं। और देखिए जो हाई प्रेशर और लो प्रेशर बन रहा है इसकी वजह से ही तो हवाएं चल रही हैं।
अगर ये हाई प्रेशर और लो प्रेशर ना बने तो हवाएँ भी ना चलें। अब हवाएँ कैसे चल रही हैं, यहाँ से ये हवाएँ जब उठी और यहाँ से इस साइड गई तो ये हवाएँ अभी अभी तो यहाँ पे जाके ठंडी हो गई क्योंकि ऊपर का जो एरिया है वो ठंडा है। अभी ठंडी ठंडी हवाएँ हमें यहाँ पे देंगी, हमें हवाएँ ठंडी ठंडी देंगी। जब ये हवाएँ यहाँ पे आएंगी, अब यही हवाएँ जब यहाँ पे आएंगी, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा हो गया, हाई प्रेशर ज़्यादा हो गया, अब हवाएँ कहीं तो जाएंगी, उनको जगह चाहिए। अब यहाँ पे खाली खाली उन्हें मिलेगा तो यहाँ पे आएंगी, और जब यहाँ पे आएंगी इस तरीके से हवाएँ, जैसे कि आप देख रहे हो इस तरीके से, तो हमें एकदम ठंडी ठंडी हवाएँ देंगी और इस साइड से भी हमें एकदम ठंडी ठंडी हवाएँ देंगी। अब मान लीजिए कि यहाँ पे ये बहुत ठंडी है, ये क्योंकि इस ये एरिया क्या है, जिससे जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे ठंडी बढ़ेगी ना, क्योंकि सन की रेज उतनी नहीं पड़ेंगी। तो यहाँ पे क्या होता है, ठंडी ज़्यादा होता है, यहाँ पे और भी ज़्यादा ठंडी, और यहाँ पे तो बर्फ़ ही रहता है। तो हम यहाँ से गर्म हवाएं भेज रहे हैं। देखिए यहाँ पे जो हमारा ये रीजन है, तो यहाँ से ये गर्म हवाएं भेज रहे हैं इन्हें, और ये ठंडी हवाएं भेज रहे हैं। इसके लिए आप देखिए किस तरीके से ठंडी ठंडी हवाएं और गर्म हवाएं कब चलती हैं, तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि किस एरिया से ठंडी हवाएं और किस तरीके से गर्म हवाएं चलेंगी, और किस तरीके से ईस्टर्लीज किसे कहा गया, जो ईस्ट की तरफ से इस तरीके से जो हवाएं आई वो ईस्टर्लीज हुई, और जो इस तरीके से हवाएं जा रही हैं वो वेस्टर्लीज। ठीक है, इस तरीके से देखिए ये होती हैं ईस्टर्लीज वेस्ट वेस्टर्लीज। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ये देखिए क्या है, The major difference between the temperature zones and tempera-, uh, pressure belts is that the temperature zone and continuous and spread from the equator to the poles from torrid and frigid. तो देखिए जो ये टेम्परेचर जोन है, जो प्रेशर बेल्ट है, ये क्या है, ये कंटिन्यूसली इस तरीके से चारों तरफ, मतलब पूरा इक्वेटर से लेके पूरा पोल तक ये पूरा ऐसे ही फैला हुआ है और ऐसे ही कंटिन्यूस प्रोसेस है इसका। Pressure belts are not continuous, ये जो प्रेशर बेल्ट है ये कंटिन्यूस नहीं है। And area of high and low pressure are found in different region from the equator to the poles. देखिए ये जो प्रेशर बेल्ट है ये मतलब कि क्या है, कंटिन्यूस, लेकिन जो हाई टू लो प्रेशर है ये डिफरेंट डिफरेंट रीजन में ये चलता ही रहता है। ठीक है, कहने का मतलब ये है कि जो आप देख रहे हो यहाँ पे अलग अलग ये जो बेल्ट हैं, ठीक है, तो ये बेल्ट तो रहते ही हैं, लेकिन हवाएं मतलब कब से कहाँ चलेंगी ये भी फिक्स है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हमेशा एक जैसा बिल्कुल एक तरीके से ही हो। ठीक है, थोड़ा बहुत चेंजेस होते रहते हैं। तो डिफरेंट रीजन में अगर हम कहें तो जो इक्वेटर से पोल्स की तरफ, पोल से इक्वेटर की तरफ थोड़ा सा चेंजेस होते रहते हैं, एकदम से परमानेंट भी नहीं रहते। अब इफेक्ट देखते हैं क्या होता है एयर प्रेशर का। ओरिजिन ऑफ विंड्स, मैंने आपको बताया ये जो लो प्रेशर और हाई प्रेशर की वजह से ही हवाएं चलती हैं, और इसी की वजह से जब जहाँ ज़्यादा हाई प्रेशर लो प्रेशर का कभी-कभी आप देखोगे तो उसकी वजह से तूफान भी आता है। ठीक है, और कन्वेक्शनल टाइप ऑफ रेन, तो कन्वेक्शनल टाइप ऑफ रेन मतलब कि हम देखते हैं जो टाइम टू टाइम वर्षा, वर्षा होती है, मतलब बारिश होती है जो, वो भी किसकी वजह से होती है, high pressure to low pressure की वजह से ही होती है। Air pressure affect the breathing activity to, जो टू मतलब कि जो एयर प्रेशर है वो अफेक्ट करता है ब्रीदिंग पे भी। ठीक है, ब्रीदिंग पे भी क्या करता है, ये इफेक्ट डालता है।
Isobars क्या है ये देख लेते हैं। The line that joins the places of equal pressure on the map is called an isobar. ये आपने पढ़ा है सिक्स स्टैंडर्ड में, याद होगा आपको। तो ये क्या है यहाँ पे दिया गया है, देखिए अगर हम, मैं आपको बताऊं ये समझाऊं तो आप इस तरीके से समझिए। जस्ट मिनट, यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से पहला यहाँ पे क्या दिया गया, the nature of the isobars, high and low pressure belts and their latitudinal position. ये पता है क्या है, ये देखिए यहाँ पे ये जो लाइनें दी गई हैं, अगर आप देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आप देखो यहाँ पे ये इक्वेटर की लाइन है आपकी, ओके। और यहाँ पे और भी आप जो लाइन देखोगे यहाँ पे जैसे, अ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ऊपर में है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यहाँ पे है। तो इस तरीके से जो लाइनें गई हैं, ठीक है, ये जो लाइनें गई हैं ये अलग अलग जो यहाँ पे आपको इतनी ब्लू ब्लू लाइन दिख रही हैं, ब्लू ब्लू लाइन है, यहाँ पे आप देखो तो काफ़ी सीधी सीधी लाइनें दी गई हैं, लेकिन यहाँ पे जो लाइनें दी गई हैं काफ़ी टेढ़ी मेढ़ी इस तरीके से दी गई हैं। ऐसा क्यों है? तो ये मैंने सिक्स स्टैंडर्ड में बहुत अच्छे से समझाया था आपको कि होता क्या है कि जो जहाँ पे मतलब अगर यहाँ पे अगर हम देखें वाटर की बात करें तो वाटर क्या है, एक लेवल का गर्म रहता है, पानी जितना गर्म है उतना ही गर्म रहेगा। लेकिन जो अर्थ है, जो कॉन्टिनेंट है, ये उसके कंपैरिजन में मतलब कि पानी से जल्दी गर्म भी होता है, जल्दी ठंडा भी होता है। इसके लिए यहाँ पे आप देखो तो ये लाइनें अनइवननेस दिख रही है, मतलब यहाँ पे आप देखो ये जो लाइन गई है ना, तो इसका मतलब इतना ही टेम्परेचर पे यहाँ पे गर्मी है। यहाँ पे देखो आप, ये एक Isobars है। अगर हम बात करें इसकी तो ये देखिए एक ये Isobars है, ठीक है, ये तो इस तरीके से ये Isobars हैं और ये दिखाती हैं कि किस तरीके से वहाँ का टेम्परेचर कितना है, और टेम्परेचर ये दिखाती हैं मतलब कि वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ की जो हवाएं हैं कितनी गर्म है। The direction of the isobars and the distance between successive isobar of over oceans and continents. तो यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे मतलब कि किस तरीके से, अ, मतलब कि यहाँ पे देखिए जैसे कि एक यहाँ से भी लाइन गई है और जहाँ जहाँ पे एक जैसा टेम्परेचर है वहाँ पे ये लाइन पूरी गई है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे ये लाइन गई तो जहाँ जहाँ पूरा टेम्परेचर है जैसा जैसा वहाँ पे वो लाइन गई है, तो ये इसको बोलते हैं Isobars. ये मेज़र करता है कि कहाँ पे कितना टेम्परेचर है और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। सो I hope कि आपको समझ में आएगा कि जितनी लाइनें यहाँ पे दी गई। अब यहाँ पे वाटर देखिए तो सीधी सीधी लाइन गई, ज़्यादातर आपको लाइनें सीधी दिखेंगी। जहाँ ही आपको कॉन्टिनेंटल एरिया दिखता है वहाँ पे क्या होता है कि आपको पता, आप देखोगे यहाँ पे तो आपको दिखेगा कि ये यहाँ पे बहुत ही इस तरह से अप्स एंड डाउन से गई हैं लाइनें। ऐसा क्यों है? क्योंकि मान लीजिए कि ये जो अर्थ है, अर्थ मतलब कि जो ये कॉन्टिनेंट एरिया है, जो ज़मीन है, ये तो क्या होती है, मान लीजिए कि अभी भी अगर गर्म है और ये वाटर ठंडा हो गया तो वहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाएगा कि अगर ये गर्म हो गया तो यहाँ ऊपर का एरिया मतलब इस तरीके से शो करेगा। यहाँ का मान लीजिए थोड़ा गर्म है और ऊपर भी गर्म ही है, यहाँ पे इस तरीके से दिखाएगा, ठीक है। और मान लीजिए कि ये एरिया ठंडा है तो पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ठंडा ही दिखेगा। अब ऊपर इसलिए आपको इतना टेढ़ा मेढ़ा दिख रहा है क्योंकि ऊपर ज़मीन ज़्यादा है। अगर आप सदर्न हेमिस्फीयर में देखो तो यहाँ पे पानी ज़्यादा है, तो पानी अब एक जैसा ही गर्म रहेगा। लेकिन अर्थ का हमें जो ज़मीन का हमें पता है क्या होता है कि वो पानी से पहले गर्म होता है और पानी से पहले ही ठंडा होता है, तो वो यहाँ का टेम्परेचर अलग होगा और यहाँ का टेम्परेचर अलग होगा, ठीक है। इसके लिए इतना अनइवननेस आपको लाइनें दिख रही हैं यहाँ लैंड के ऊपर और पानी के ऊपर। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखो कि जहाँ पे सिर्फ पानी ही पानी है तो यहाँ पे एक जैसा टेम्परेचर है, इसके लिए एक जैसी लाइनें भी हैं। यहाँ पे टेम्परेचर एक जैसा नहीं है क्योंकि पानी का अलग टेम्परेचर है और ज़मीन का अलग टेम्परेचर, तो जहाँ जहाँ पे मैच हो रहा है टेम्परेचर बस वहीं वहीं पे लाइनें जा रही हैं, ठीक है, और कुछ नहीं दिया गया है इसमें। अब देखिए ये जो टेम्परेचर मापा जाता है वो कैसे, मतलब एयर प्रेशर कैसे मेजर किया जाता है। Air pressure is measured in units of millibars, millibars में ये मेजर किया जाता है और जिस इंस्ट्रूमेंट से मापा जाता है उसे बोलते हैं barometer. Okay, air pressure is air pressure at the earth surface is measured with this instrument, इस इंस्ट्रू यही है barometer. All things in and on the earth stay earth bound because of the earth gravity gravity. सारी चीज़ें अर्थ की ग्रेविटी की वजह से ही हैं, तभी तो हम देखते हैं कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो एयर मासेस, जो डस्ट पार्टिकल या फिर आपको जितनी भी चीज़ें दिखेंगी वो सब आपको पास में ही दिखेगी, ठीक है। जितना ज़्यादा एयर का, जितना ज़्यादा एयर के पास में रहेंगे उतना ज़्यादा वो सारी चीज़ें मिलेंगी, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे वो सारी चीज़ें कम होती जाएंगी। This includes air which is the gaseous form. जो ये एयर होता है, जो हवा होता है, ये गैस के फॉर्म में होता है, अलग अलग गैस के फॉर्म में होता है। Due to the earth gravity air is pulled to the earth surface. ये मैंने आपको पहले वीडियो में ही बता दिया था, इस लेसन के पहले वीडियो में ही मैंने आपको बता दिया था कि जो हवा है ना वो अर्थ की ग्रेविटी की वजह से सब अर्थ को क्या, अर्थ क्या करती है, पूरे हवा को नीचे खींच के रखती है। इसीलिए सारी की जो एयर मासेस सारी चीज़ें होती हैं वो अर्थ के सरफेस पे ही ज़्यादा होती हैं, ठीक है। जैसे जैसे ऊपर जाते हैं हम ये सारे ये लेवल कम होते जाता है। That is why air pressure is maximum at sea level. Sea level पे, सी लेवल का मतलब समझते ना, समुद्र के लेवल तक, ठीक है। जैसे जैसे समुद्र के लेवल से ये ऊंचाई मापते हैं कि समुद्र के लेवल से ऊपर जैसे उठते जाएंगे जाते जाएंगे तो वैसे ही एयर का जो लेवल है वो कम होता जाता है। Note the air exert pressure on everything and everyone including us. यहाँ तक कि हम पे भी एयर क्या करता है, अपना दबाव डालता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है हम पे, लेकिन हमारे ऊपर चारों तरफ से दबाव होता है, इसके लिए हम बैलेंस बना के रहते हैं, हमें फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे ऊपर कोई भार भी है। लेकिन जब हम ऊपर जाते हैं और हवा की कमी होती है तब हमें बहुत भारी भारी सा लगता है, क्योंकि एयर प्रेशर क्या होता है वहाँ पे, हवा कम हो जाता है और हमारे बॉडी का जो ब्लड होता है, हमारे बॉडी के अंदर जो प्रेशर एग्जर्ट करता है उसकी वजह से हमें भारी सब कुछ लगने लगता है। It is believed that weight of the air column on any one person's head amount of 1000 kg.
सो बहुत ज़्यादा है। तो ऐसा माना जाता है, ऐसा बिलीव किया जाता है कि जो एयर का भार होता है ना किसी एक इंसान के ऊपर कम से कम हज़ार किलो, ये क्या है, हज़ार किलो के भार के जितना हमारे ऊपर पड़ता है हवा का भार, लेकिन हमें पता नहीं चलता क्योंकि वो चारों तरफ से उतना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा लेसन ख़त्म होता है। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए और वीडियो पहला वाला भी ज़रूर देखिए तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। ओके।